स्क्राइब करें दर स्पीड स्टडी चैनल को और घंटी वाले बेल आइकन को जरूर दबाएं हेलो दूस्तों आपका अपने परिवार्दा स्पीड स्टडी पर एक बार फिर से स्वागा थे दोस्तों और हम लोग जो है आज उसी के आगे रिजनिंग में चल्चा करेंगे दोस्तों आप लोग जानते होंगे कि यहां पर तीन क्लासेज दोस्तों चलवाई जा रही हैं एक सुबा दस बजे एक अभी साथ बजे दोस्तों और एक दोस्तों चलती है चार बजे तो दोस्तों याद रखिएगा सुबा दस बजे वाली क्लास सुबा दस बजे वाली क्लास और साम को साथ बजे वाली क्लास दोस्तों जो बच्चे ग्रूप वाई का फार्म डाले हैं केवल ग्रूप वाई दोस्तों जो बच्चे केवल ग्रूप वाई का फार्म डाले हैं उनको जो है ये दो क्लास दोस्तों डेली देखनी है ये दो क्लास आप कभी मिसमत कीजेगा दोस्तों क्योंकि ग्रूप वाई वाले बच्चे सिर्फ ग्रूप वाई वालों में केवल आपका मैथ और इंगलिस पूछा जाता है दोस्तों मैत और इंगलिस नहीं दोस्तों अंगलिस और रागा जो ग्रूप वाई के बच्चे हैं दोस्तों उनके वाले में केवल रागा और दोस्तों इंगलिस के प्रस्ना आते हैं और जो ग्रूप यक्स वाले हैं दोस्तों वो लोग सुबा दस बजे वाली क्लास और साम को चार वाले हैं दोस्तों वो साम को साथ बजे वाले नहीं मिस करेंगे और दोस्तों जो यक्सवाई दोनों से हैं उनके लिए ये तीनों क्लास दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखेगा ये तीनों क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों और एक बार मैं आपको फि दो गंते की आपकी महामाено आफनं लेगी दोस्तोव जिसमें हम लोग इंग्लिस ग्रामर का तीन चैप्टर पूरा कम्प्लीट करेंगी दोस्तों, तो चलीए हम लोग स्टाट करते हैं, दोस्तों सामको सात बजे वाली कलास जो चल रही है आपकी, तो दोस्तो मैंने कहा था जैसा कि ग्रुप में भी मैंने मैसेज भेजा था कि अगर 7 बज़े वाली क्लास में बच्चे नहीं रहेंगे दूस्तों देखिए एक यह दो बच्चों के लिए तो क्लास चल नहीं रहें तो दोस्तों class ये 7 बजे वाली बंद कर दीजेगे 7 बजे वाली class नहीं चलेगे फिर उसके जिम्मेदार हम नहीं होंगी दोस्तों क्योंकि देखिए class मैं चला रहा हूँ अच्छी class दे रहा हूँ कोई ऐसा नहीं है कि आखे जो हमतलब कि group भी चल रहा है दो 알ोश्टो याद रखिएगा 7 बजे वाली class अगर बच्चे नहीं रहेंगे दोस्तो बंद कर देंगे क्योंकि CHSL का exam आरहा है दोस्तो CHSL का exam आरहा है काफी बच्चे जो है message के CHSL का चलवाईए तो अभी उनकी class में नहीं चलवा रहा हो किया कीजिए कमेंट किया कीजिए तो चलिए दोस्तों एक बार हम इस्टार्ट करते हैं और जैहिंद कमेंट करिए दोस्तों एक बार जैहिंद कमेंट करिए उसके बाद हम लोग सुरू करते हैं अपना आज का सिसन हलो अब सेख जैहिंद आसीस जैहिंद मोहित जैहिंद पंकज जैहिंद दोस्तों तो चलिए सुरू करते हैं और कुश्यन आपकी स्क्रीन पर लगा होगा दोस्तों कुश्यन आपकी स्क्रीन पर लगा होगा और याद रखिएगा Air Force में जैसे कि पिछली बार वाला प्रस्ट ने जो था दोस्तों 2018 नमंबर में जो पेपर हुआ था उसमें ये प्रस्ट ने पूछा गया था इस टाइप का दिया क्या रहता है दोस्तों आपको दिया है यन ए पी ए के ए यस ओ का अर्थ है का अर्थ है क्या अर्थ है दोस्तों बर्ड्स बी आई आई डी यस बर्ड्स फ्लाई वेरी हाई यहाँ पर नहीं दिखे गए दोस्तों मैं नीचे लिख दे रहा हूँ बर्ड्स फ्लाई वेरी हाई दोस्तों आगे लिखा हुआ है री सो री सो ला पा का अर्थ है दोस्तों बर्ड्स आर बेरी ब्यूटिफुल जी हाँ दोस्तों उसके बाद दोस्तों अगला है टी ने का बो जो पिछली बार का एक्जाम दिया होगा दोस्तों उसको पता होगा कि यह कुश्यन आया था दोस्तों पैरोड्स कोड फ्लाई यही है दोस्तों देख रहे होंगे आप हम क्या देख रहे हैं दोस्तों हमको कोड दिया गया है आगे वर्ड दिया गया है और प्रतेक वर्ड का दोस्तों प्रतेक वर्ड का एक कोड है तो हमको यह बताना है कि किसका कोड क्या है तो दोस्तों जब भी आपको इस तरह का प्रस्न मिल जाए ना जब भी आपको इस तरह का प्रस्न मिल जाए आप यह देखिए कि सेम क्या दिख रहा है कौन कौन सा अच् सेम क्या दिख रहा है तो दोस्तों अगर मैं सेम की बात करूं इसमें इसमें कुछ सेम दिख रहा है तो हम देख रहे हैं दोस्तों सो यहां पर भी है सो यहां पर भी है हम देख रहे हैं दोस्तों पा यहां पर भी है पा यहां पर भी है ठीक दोस्तों इसमें इसमें ये दो चीज सेम है फिर देखिए दोस्तों इसमें क्या कुछ सेम दिख रहा है दोस्तों इसमें कुछ सेम दिख रहा है नहीं इसमें कुछ सेम दिख रहा है द आठात इसमें इसमें आपको कुछ सेस मतलब कुछ सेम नहीं दिख रहा है तो दोस्तों आगे देखते हैं इसमें इसमें क्या कुछ सेम दिख रहा है दोस्तों इसमें कुछ सेम दिख रहा है हाँ दिख रहा क्या दोस्तों का का इसमें भी है दोस्तों और का इसमें भी है इसक पर पहला तीसरा ले रहे हैं तो यहां भी पहला तीसरा लेंगे यहां अगर पहला दूसरा ले रहे हैं दोस्तों तो चलिए देखते हैं पहला और तीसरा अगर ले रहे हैं दोस्तों तो पहले और तीसरे में देखिए क्या चीज ऐसा है जो दोनों में निखा हुआ है जी हां मतलब एक कोड हमको मिल गया दोस्तों एक कोड हमको मिल गया वो क्या मिल गया दोस्तों कि के एक का जो कोड है दोस्तों वो फ्लाई है एक चीज हमको मिल गया दोस्तों कि के एक जो कोड है दोस्तों वो फ्लाई है नीचे लिखा है इसमें प्रस्ट में दोस्तों कि हाई का कोड क्या है जी हां दोस्तों लिखा है कि हाई का कोड क्या है तो एक तो मिल गए दोस्तों के एक कोड जो है दोस्तों वो फ्लाई है अब इसमें इसमें देख रहे थे दोस्तों कि सो और पा ये दो चीज सेम है इसका मतलब दूसरा पहला और दूसरा देखिए क्या क्या सेम मिल रह बेरी दोनों में है दोस्तों और बड्स दोनों में है इसका मतलब दोस्तों बेरी दोनों में है और बड्स दोनों में है तो इसका मतलब यह हुआ दोस्तों की बड्स यानि की जो आपका पाह दोस्तों पाह और सो पाह और सो का जो कोड होगा दोस्तों वह बड्स होगा और बे क्या बचा दोस्तों यहां पर हाई है ना यहां पर हाई है दोस्तों पहले लाइन में पहले लाइन में देख रहे हैं दोस्तों एक चीत सेज बचा है हाई और यहां पर दोस्तों पहली लाइन में क्या सेज बचा है यन ए तो इसका मतलब दोस्तों क्या हुआ कि जो हाई का जाएगा यही आ जाएगा दोस्तों यही आ जाएगा दोस्तों नहीं समझ में आया होगा एक बार मैं फिर से बताता हूं दोस्तों एक बार फिर से बताता हूँ दोस्तों करना क्या रहता इसमें सबसे पहले तो आप ये ढूणने कि क्या चीज सेम दिख रहा है सबसे पहले ये ढूणना है दोस्तों क्या चीज सेम दिख रहा है तो हमने देखा दोस्तों पा और सो इसमें भी है पा और सो इसमें भी है मतलब पहले और दूसरे में दो चीज़ से मिल गया अब चलिए इसमें देखिए तो इसमें देख रहे हैं तो दोस्तो बड्स और बेरी यहां भी है तो अर्थात ये दोनों सेम है फिर हमने पहले और तीसरे में देखा दोस्तो तो यहां पे हाई बचा था और यहां पे यन ए बचा था इसका मतलब हाई का कोड क्या हो जाएगा दोस्तों यन ए हो जाएगा अगले वाले में समझ में आ जाएगा दोस्तों अभी नहीं आया होगा मैं जान रहा हूं अगले कुश्यन में दोस्तों समझ में आ जाएगा निक मा दे इसका मतलब है दूसरा है दे लिट पा इसका मतलब होता है दोस्तों फिर आगे दोस्तों मा ला सी इसका मतलब है दोस्तों सी है गॉन तो पूछ रहा है पूछ रहा है दोस्तों ही का कोड क्या होगा पूछ रहा है दोस्तों ही का कोड क्या होगा तो सबसे पहले देखिए क्या चीज सेम दिख रहा है दोस्तों अर्थात हम पहले इसमें इसमें देखें इसमें इसमें अगर देखें दोस्तों कामन देख रहे हैं दोस्तों कम और कम तो देख रहे हैं दोस्तों अर्था डीए का कोड क्या हो गया दोस्तों कम हो गया क्या चीज हमने देखा दोस्तों कि डीए का जो कोड है दोस्तों वो क्या हो गया कम हो गया पहली चीज हमने यह देखी दोस्तों कि दीए का कोड कम हो गय अब आगे चलते हैं और किसमे कामन हैं अगर हम दोस्तों इसमें इसमें देखें क्या कुछ कामन दिख रहा है नहीं दिख रहा है इसमें इसमें देखें दोस्तों तो देख रहें दोस्तों यम ए यम ए दोस्तों इसमें भी है मतलब पहला और तीसरा याद रखिएगा यहाँ पर जिसमें देखेंगे वहाँ भी उसी में देखेंगे अगर यहाँ पर पहले और तीसरे में देखेंगे तो यहाँ भी पहले और तीसरे में देखेंगे यहाँ पहले दूसरे में देखेंगे तो यहाँ पहले दूसरे में देखेंगे जहाँ पर इसमें देखेंगे दोस्तों वहीं पर इसमें भी देखेंगे तो देख रहे हैं दोस्तों यम ए इसमें भी है यम इसमें भी है आपके पास बचा क्या बताईए हमारे पास यहां पर ही बचा है दोस्तों और यहां पर निक बचा है इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों इसका मतलब हुआ ही का कोड जो है दोस्तों वो क्या है ही का कोड क्या है दोस्तों निक है यही आ जाएगा दोस्तों हमसे पूछ रहा था दोस्तों की ही का कोड क्या है तो हमने देखा दोस्तों यहाँ पे ही मिल रहा हमको और यहाँ पे निक मिल रहा है यही एक खाली है और हमने कहा दोस्तों जो चीज यहाँ पे लिखा है न इसी क यहाँ पर भी लिखा हुआ है, बस यह है, कि बदल दिया गया हरथात, De कRIGS का मतलब कम होता है, यम A का मतलब हgen होता है, और उसीतरह दोस्तों, नीक का मतलब क्या होगा? ई! होगा! तो यही चीज है, जैसे अभी भी नहीं समझ मैं होगा दोस्तों, अगले कोश्चन पर देख तो तीसरा कुश्यन दिखा है क्या कह रहा है पीक ना हा मतलब हूँ इज दिया फिर आगे देखते हैं दोस्तों दे लिट पर डे लिट रुख जाएगा ये तो ये चीज तो पिछला था दोस्तों अगला है ये हो कि उसके ये बाद है ना टा का वाट इस देट फिर आगे हैं दोस्तों हा जापा इसका अर्थ है दोस्तों हीर एंड तो दोस्तों हमको क्या है कह रहा है हीर का कोड क्या है जी हां दोस्तों हमको बताना है दोस्तों कि हीर का कोड क्या है ठीक तो आप एक बार बताईए मैं देखता हूँ दो कुशन मैंने बताया है देखू किसी बच्चे को समझ में आया कि नहीं दोस्तों आप लोग कमेंट करके बताईए क्या होगा दोस्तों हीर का कोड क्या होगा आप लोग कमेंट करके दोस्तों बताईए कि हीर का कोड क्या होगा तो देख रहा हूँ कुश बच्चे सही जवाब दे रहे हैं हाँ सही जवाब दे रहे हैं कुश बच्चे दोस्तों तो देखिए हमने कहा क्या सबसे पहले सेम देखिए किसी दो में पहला दूसरा अगर हम ले ले दोस्तों तो पहले और दूसरे में सेम क्या है दोस्तों इजी यहां भी है इजी यहां भी है ठीक तो इजी यहां पर देखिए क्या चीछ सेम है दोस्तों यन ए यहां भी है यन ए यहां भी है इसका मतलब ह दोस्तों यन एक जो कोड है वो क्या है दोस्तों एक चीज मिल गया हमको आगे चलते हैं दोस्तों क्या इसमें दोनों में और कोई कामन है दोस्तों नहीं कामन दूसरे तिसरे में देखिए दोस्तों इसमें कुछ कामन है दोस्तों इसमें कुछ कामन है नहीं कामन दोस्तों अच्छा इसमें देखिया क्या चीज कामन मिल रहा है दोस्तों इसमें देखिये दोस्तों तो यह यहां भी है और यह यह यहां भी है इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि यह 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 भी है तो यह एका जो कोड हो गया दोस्तों वो क्या हो जाएगा दियर हो जाएगा य यहां पर दो कोड़ बचा दोस्तों जे ए या पी ए मतलब क्या हुआ दोस्तों मतलब यह हुआ दोस्तों कि अगर आप देखिए कुछ नहीं मिल रहा है अब कुछ नहीं मिल रहा है दोस्तों तो हीयर का कोड़ हो जाए कि दोस्तों जे ए या पी ए और एंड का कोड़ हो जाए तो देखिए अब कोई चीज ऐसा नहीं दिख रहा अब जैसे यहां पर तो डारेक्ट था दोस्तों कि यह a यह a था देर देर था इसका मतलब यह fix हो गए है दोस्तों कि यह a का code जो है वो देर हो गया यहाँ पर देख रहे हैं दोस्तों here यहाँ पर है और कहीं नहीं है and यहाँ पर है और कोई नहीं है अगर अभी यह and ना होता और यहाँ पर एक word होता तो अर्थात here का दोस्तों ja हो जाता जैसे यहाँ पर यहाँ पर देखिए यहाँ peak है दोस्तों और यहाँ who है तर्थात हू का core जो हो जाएगा वह पीक हो जाएगा अगर एक खाली बचता तो वही खाली हो जाता दोस्तों लेकिन यहाँ पर देख रहे हैं दो खाली बच रहा है जिसका मतलब दोस्तों here का जो code हो जाएगा वो इन दोनों में से कोई एक होगा या तो यह होगा या तो यह होगा तिसी लिए लिखा गया है दोस्तों जे ए या पी ए अभी अगर दोस्तों पुष्टा एंड का कोड तो एंड का कोड क्या हो जाता दोस्तों पी ए या जे और अगर पुष्टा दोस्तों हू का कोड क्या है अगर पुष्टा करें और बताइए जोस्तों समझ मैं नहीं और समझ में आ flew दिया की सिस्तों सुनाइब भी जा विक अभी हम और दिसक्स करेंगे दो सो जब तक क्लियर नहीं हो ज़ाएगा जब तक हम लोग इसको पढ़ते रही कोई जल्दी नहीं ओřिसों कोई जल्दी नहीं हो के पास एक महीने का टाइम है पूरा जो इस बार जाम देंगे दोस्थ नहीं दोस्तों तो आई नहीं है दोस्तों लेकिन जहां तक अंदाज है दोस्तों सिटमबर लास्ट या अक्टूबर के आसपास होना है एक्जाम तो इसलिए दोस्तों तब तक हम लोग maximum तयार कर लिए चुके होंगे दोस्तों तो याद रखिएगा कोई दिक्कत नहीं हम लोगों पास समय है पढ़ते रहिए बस आगला है देखिए दोस्तों लिखा है पीक निक विस इसका मतलब है दोस्तों winter is cold जी हां दोस्तों इसका मतलब है दोस्तों winter is cold दिक नहीं रहा है दोस्तों दिक नहीं रहा है यहां पर लिखते हैं दोस्तों पीक निक विक इसका मतलब है दोस्तों winter winter is cold फिर आगे है दोस्तों आगे है टू निक ली इसका मतलब है समर इज हाट तो देख रहे हैं दोस्तों इज दोनों मिल गया आगे देखते हैं ली रे है दोस्तों रे पीक बू और इसका मतलब है दोस्तों winter आइंड समर तो पूछ रहा है दोस्तों आए एक और दिया गया है नाइट्स आर कोल्ड और इसका है दोस्तों डूप जाएगा यहाँ पी है वीक थो पा और इसका दिया गया है नाइट्स आर कोल्ड यहीं चीज है दोस्तों और पूछ रहा है पूछ रहा है कि समर का कोड क्या हो जाएगे दोस्तों समर का कोड पूछ रहा है दोस्तों कौन सा कोड पूछ रहा है दोस्तों समर का कोड पूछ रहा है ठीक तो अब सबसे पहले देखिए अब इसमें मिला यह किसमे किसमे देखिए देख रहे हैं winter यहाँ पर है दोस्तों तीसरे में क्या चीज सेम दिख रहा है दोस्तों पहले और तीसरे में क्या चीज सेम दिख रहा है पीक सेम दिख रहा है इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि जो पीक का कोड है दोस्तों वो क्या है विंटर है किसी कोई समस्य दोस्तों पीक का कोड विंटर कैसे हुआ समझ में सबको दोस्तों हमने देखा दोस्तों यहां पर पीक से मिल रहा था यहां पर विंटर से मिल रहा था आगे चलते हैं दोस्तों आगे चलते हैं यहां पर देखिए दोस्तों यहां पर देखिए आर ई लिखा हुआ है और यहां पर देखिए दोस्तों आर ई लिखा हुआ है इसक में दूसरे और तीसरे में देखिये क्या कामन है दोस्तों समर यहां दिख रहा है इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों कि समर का जो कोड है दोस्तों समर का कोड क्या हो जाए दोस्तों और यहीं चीज़ पूछा दोस्तों कह रहा था कि समर के लिए कौन सा सांकेतिक वर्ड यूज हुआ है तो समर के लिए कौन सा सांकेति को वर्ड यूज हुआ दोस्तों आर ई समझ में आया कि नहीं दोस्तों बताइए कि समझ में आया कि नहीं देख रहा हूं सही जवाब देने दोस्तों आप लोग सही जवाब दिये थे आप लोग तो देखिए दोस्तों स यहां पर पीक मैच हो रहा था इसका मतलब पीक का कोड हो गया बिंटर फिर हमने देखो दोस्तों यहां पीक यहां रे है रे है और यहां दोस्तों देखा समर है समर है अर्थात समर का कोड क्या हो गया दोस्तों और यही हमसे पूछा था दोस्तों आगे चलते हैं अगला होगा कह रहा है सांकीति भासा देखेंगे दोस्तों हमने कहा कि जब तक आज नहीं समझ में आएका तो तब तक आपको बताया जाएगा जब आप ये कहेंगे क्सरी समझ में आगया तब तक इसको सम्झता रहुत दोस्तों चलिये देखते हैं लिखा है Q X A X H U M A D E K O मतलब Q X A X H U M A D E K O इसका अर्थ है दोस्तों और दूसरा लिखा हुआ है दोस्तों Q T P O Q U A और इसका अर्थ है दोस्तों C Cells Twice फिर आगे है दोस्तों सट टिम देखो और इसका है दोस्तों आई लाइक आपल तो कह रहा है कि इसमें आपको बताना है C का कोड क्या है और आपको बताना है दोस्तों एपल का कोड क्या है जी हां दोस्तों यहीं प्रस्ण है हमने कहा दोस्तों आपको कुछ नहीं करना पहले ये देखिए कि कौन सा वर्ड सेम है पहले एक बार आप लोग कमेंट करिए और बताईए एक बार कमेंट करके बताईए कि सी का और एपल का क्या होगा आपके पास एक मिनट का समय है दोस्तों एक मिनट का समय है दोस्तों आप बताईए कमेट करके कि इसका क्या होगा दोस्तों एकदम जोस भरना चाहिए दोस्तों आप लोग एकदम सांथ है दोस्तों सर्फ रोसी की तमन्ना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाज हुए कातिल में है दोस्तों देखना है जोर कितना बाज हुए कातिल में है तो आज जो है लग जाईए दोस्तो एकदम तबाही मचा दीजिए दोस्तो ताबर तोर तबाही मचनी चाहिए दोस्तो ताबर तोर तबाही मचनी चाहिए और याद रखिएगा पूरा अबकी क्वालिफाई करना है दोस्तो अबकी निकालना है दोस्तो जुट जाईए पूछे और जो नहीं आएगा दोस्तों इसके बाद पिर मैं बताऊं गई दोस्तों तो देख रहा हूं मोहित असीस महिल सही जवाबार रहा है अप लोगों का अब से एक सही जवाबार रहा है तो अर्थात दोस्तों सबसे पहले हम यह देखेंगे कि दोनों में सेम क्या क्यों इसमें भी है दोस्तों क्यों इसमें भी है इसका मतलब के डबलू यह किसका कोड है दोस्तों सी का कोड है तो यहीं चीज लिखा हुआ सी का कोड क्या है दोस्तों तो सी का कोड के डबलू है आगे चलते हैं दोस्तों आगे चलते हैं और देखिए क्या कामन दिख रहा है दोस्तों और देखिए दोनों में कामन क्या दिख रहा है तो देख रहा हूं एपल यहां पर है दोस्तों आपका और एपल यहां पर है पहला और तीसरा देख रहा हूं दोस्तों यहां पर पहला और तीसरा देखिए तरथा दोनों में कामन क्या दिख रहा है दोस्तों दोनों है कहरा है C और एपल के लिए कौन सा सांकेति के कोड है तो दोस्तों कौन सा हो जाएगा Q & D को अर्थात आप्शन अगले टाइप पर चलते हैं और लिखा है दोस्तों एक मिनट रुकिएगा दोस्तों अगला टाइप दोस्तों जो सीट मैं लिया हूँ इसमें 120 कुश्यन है ठिक तो आपके लिए जो जो इंपॉर्टेंट कुश्यन है मैंने दोस्तों प्रेक्टिस के लिए उस पर टेलीग्र दोस्तों अगला कुश्यन तो एक बार जल्दी से दोस्तों जय हिंद दिखें दूस्तों आज आज मैं आपके कमेंट भी नहीं पड़ पाया दोस्तों और आज आप लोग जय नहीं किये तो बताईए आप भारत माता को भूल जा रहे हैं दोस्तों ऐसे काम चलेगा दोस्तो एक बार जल्दी से Like करें, और एक बार जल्दी से Share कर दीचे तो हम लोग अगला टाइप Start करते है दोस्तु जल्दी करिज़ों एक बार जल्दी से दोस्तु तबाहीं मचा ऐसे Share करिए, जबर से जस्त अट चल रहे दो्सटु आप लोग ऐसे ही काम चलाएंगे दोस्तों सोच लिजए कि और 9 लोग देख रहे हैं दोस्तों तो ऐसे कैसे काम चलेगा बताइए हमने कहा है दोस्तों दो-3 दिन मैं और देखूंगा अगर आप लोग रिस्पारस नहीं करेंगे दोस्तों तो प्लास बंद कर दूँगा यह वाली यह वाली class पक्का बंद कर दी जाएगे दोस्तों और अगर यह वाली class बंद कर दी जाएगे जानलिजे आपको भारी नुकसान हो जाएगा अर्थार जो वाई ग्रूप वाले बच्चे हैं वाई ग्रूप में जो reasoning का portion है आपका यही number आपका बढ़ाता है दोस्तों तो इसलिए आपको नुकसान हो जाएगे दोस्तों तो इसको होगा जी हां दोस्तों आकास का रंग क्या होगा जी हां दोस्तों तो सबसे पहले देख लीजिए कि किसको क्या कहा जा रहा है जोस्तों उसी को लिख दीजिए अर्थात हम देख रहे हैं दोस्तों वायू को हरा कहा जा रहा है क्या कहा जा रहा है दोस्तों हरा फिर देख रहे हैं दोस्तों हरे को नीला कहा जा रहा है हरे को क्या कहा जा रहा है नीला और नीले को आकास कहा जा रहा है दोस्तों आकास कहा जा रहा है और आकास को पीला कहा जा रहा है द पानी कहा जा रहा है और पानी को गुलाबी कहा जा रहा है दोस्तों पानी को गुलाबी कहा जा रहा है तो कह रहा है कि साफ आकास का रंग क्या होगा जी हां दोस्तों आप लोग बताईए एक बार तो फिर मैं बताता हूं क्या होगा इसका देख रहा हूं गलत जवाब दे र आकास का कि आकास किस कलर का होगा तो देखिए आकास कहां पर है एक बार आकास यहां पर है दोस्तों एक बार आकास यहां पर है तो पीछे वाले आकास से आपको कोई मतलब नहीं दोस्तों आगे वाले आकास से मतलब है अर्था दोस्तों आकास का रंग क्या हो जाएगा दोस् प्रस्न दोस्तों यही रहता पूरा प्रस्न ही रहता और प्रस्न केवल यह कह दिया जाता दोस्तों की प्रस्न में दोस्तों यह कह दिया जाता की हरा हरे को क्या कहा जाएगा दोस्तों हरे को क्या कहा जाएगा दोस्तों तो क्या हो जाएगा सबसे पहले डूड़ेंगे हरा कह है दोस्तों तो हरा यहां है और हरे के सामने क्या है दोस्तों नीला अर्थात क्या हो जाएगा हरे को क्या कहा जाएगा दोस्तों नीला कहा जाएगा बताइए दोस्तों समझ में आएक नहीं सबसे पहले आप ऐसे लिख लीजिए लिखने के बाद के वर यह देख लीजिए कि क इसका पूछ रहा है देखा दोस्तों कि आकास का पूछ रहा है अर्थात हमने लिखा है दोस्तों आकास का मतलब पीला तो क्या हो जाएगा दोस्तों पीला हो जाएगा बताइए दोस्तों मजा आ रही है कि नहीं दोस्तों मजा आ रही है कि नहीं दोस्तों एक बार एक बार ज दूरते ही दोस्तों एक साइरी आपके लिए मेरे द्वारा एक साइरी आपके लिए अगला कुशन लिखा हुआ दोस्तों टाइप टू का आसमान को जल कहा जाए क्या कह रहा है दोस्तों आसमान को जल कहा जाए जल को हरा कहा जाए हरे को हवा कहा जाए हवा को नीला कहा जाए नीले को बादल कहा जाए बादल को पीला कहा जाए और दोस्तों पीला को जमीन कहा जाए तो मचली कहां रहेगी दोस्तों मचली कहां रहेगी दोस्तों मचली कहां रहेगी दोस्तों अब ये बताईए दोस्तों आप लोग कमेंट करिए पहले इसका जवाब दीजिए उसके बाद फिर मैं बताता हूं दोस्तों सेर नहीं कर रहें दोस्तों आप लोग 20 लोग हो जाएंगे दोस्तों तुरांत एक साहरी तो देख रहें दोस्तों मचली अर्थात मचली दोस्तों कहा रहती है पहले ये बताईए मचली रहती है पानी में अब देखिए पानी को क्या कहा जा रहा है दोस्तों पानी अर्थात जल है पानी अर्थात जल है तो दोस्तों जल कहां रहेगा दोस्तों जल कहां रहेगा बताइए जल आपका दोस्तों हरा में रहेगा तर्थात मचली कहां रहेगी दोस्तों मचली हरा में रहेगी अब कुछ लोग सोच रहे होंगे दोस्तों मचली हरा में रहेगी मतलब तो दो किसले क्या हो जाएगा दोस्तों मचली को क्या कहा जाएगा हरा कहा जाएगा किसी को कहीं दिक्कत है दोस्तों किसी को कहीं दिक्कत हो तो बताइए दोस्तों समझ में आया कि नहीं आया समझ में आया दोस्तों कि नहीं आया आगे चलते हैं दोस्तों अगला कुशन देखते हैं आगे चलते हैं अगला question देखते हैं question no.3 याद रखेगा यह सब important question है पूछे जाते हैं इसी तरह से direct पूछे जाते हैं दोसтов पिछली बार इसमें का एक प्रसना आया था दोस states पिछली बार इसमें का एक प्रस्णा आया था आप पेपर उठा के देख लिजेगा दोस्तों पिछली बार इसमें का एक कुश्चन मिला था कह रहा है दोस्तों अगला क्या कह रहा है देखिएगा यदि आकास को समुद्र कहा जाता क्या कह रहा है दोस्तों देखिएगा यद को बादल कहा जाता दोस्तों और बादल को नदी कहा जाता दोस्तों तो हम प्यास प्यास लगने पर किसे पिएंगे जी हां दोस्तों प्यास लगने पर किसे पिएंगे बताएं दोस्तों आप लोग कमेंट करिए कि प्यास लगने पर किसे पिएंगे दोस्तों दोस्तों देख देख रहा हूं देख रहा हूं दोस्तों सही जवाबा रहा है नील सही जवाबा रहा है अब इसे एक सही जवाबा रहा है अंकित सही जवाबा रहा है क्या है राठोर सही जवाबा रहा है आपका भी तो दोस्तों क्या देख रहे हैं हम प्यास लगती है दोस्तों पीते क्या ह है पहले आप यह बताइए दोस्तों प्यास लगने पर क्या पीएंगे तो प्यास लगने पर दोस्तों हवा पीएगे ठीक तो यह आज का प्रस्ण दोस्तों आगे देखते हैं अगला चौथा प्रस्ण देखते हैं दोस्तों चौथा प्रस्ण देखते हैं क्या कहरा है देखिएगा कह रहा है दोस्तों चौथा प्रस्ण यादि लाल को हरा कहा जाए क्या कहरा सुनीगा यादि लाल को हरा कहा जाए हरा को पीला कह पीला को नारंगी कहा जाए नारंगी को गुलाबी कहा जाए नारंगी को गुलाबी कहा जाए गुलाबी को नीला कहा जाए नीला को सफेद कहा जाए और सफेद को काला कहा जाए तो गुलाब का पवधा दोस्तो गुलाब के पवधे की पती गुलाब की पती दोस्तो गुलाब की पती किस रंग की होगी जी हाँ दोस्तो बताईए दोस्तो गुलाब की पती किस रंग की होगी तो देख रहा हूँ दोस्तों सही जवाब दे रहे हैं हालो हाँ सही जवाब दे रहे हैं जए हिन जए हिन जए हिन एक बार दोस्तों एक बार जए हिन लगना चाहिए कि एरफोर्ट की बैट चल रही दोस्तों ऐसे काम चलेगा दोस्तों बताईए ऐसे काम चलेगा दोस्तो गुलाब की पत्ती गुलाब की पत्ती दोस्तो किस कलर की होती है हरी होती है और यहां पर देखिए दोस्तो हरा को क्या कहा जा रहा है दोस्तो तो दिख रहा है कि हरा मतलब क्या हुआ दोस्तो पीला तो इसका मतलब दोस्तो गुलाब की पत्ती किस कलर की होगी तो एक टाइप और उठा लेते हैं कोडिंग डिकोडिंग का आज आखरी चेप्टर है दोस्तों कोडिंग डिकोडिंग से जितने भी प्रस्न पूछे जाते हैं कोडिंग डिकोडिंग से जितने भी प्रस्न पूछे जाते हैं दोस्तों हमने सारे प्रस्न बता दिये को और मेडल को कहा जाता है तो गोल्ड को क्या कहा जाएगा जब भी दोस्तों सिंबल रहे ना जब लिखा हुआ है पी के आगे दो लिखा हुआ है और एक आगे है दीखा हुआ है तो देखिये देखियार सफोगा यहां पर देते है एक गोल्ड नहीं है दोस्तों यह गलत लिख दिया हमने यहां पे है दोस्तों यहां पे है डी आई एल डायल को क्या लिखा जाएगा तो दोस्तों देख रहे हैं डी डी है ना और डी को दोस्तों क्या लिखा गया यहां पे तीन लिखा गया है तो डी का क्या हो जाएगा दोस्तों डी का हो दोस्तों यह नहीं है क्या कहरा है देखिए अर्थात ऐसे ही होता है दोस्तों मैंने गलत लिख दिया दूस्तों ये एटे लेट का डॉलर परसेंटेज है और दरीड और दोस्तों लिखा है डबलू आइडीटी डीवाईड का दोस्तों इस्टार, सी, डिवाइड, आयड दरीड दिखा जाता है, तो डायल को क्या लिखा जाएगा, जी हाँ दोस्तों, तो आप देखिए, यहाँ का मतलब डॉलर, इ का मतलब देख रहे हैं, दोस्तों, आयड दरीड यहाँ भी है, और इ का मतलब आयड दरीड यहाँ भी है, तो ज दूसरे नंबर पर आपका क्या है दोस्तों देखिए भाग तर्थात इसका क्या हो जाएगा भाग आई यहां पर है दोस्तों और आई का देख रहे हैं दूसरे नंबर पर है और दूसरे नंबर पर है दोस्तों सी फिर ए देख रहे हैं दोस्तों ए यहां पर है और एक है दोस है तिसका यह हो गया फिर देख रहे हैं यहां है दोस्तों और दूसरे नंबर पर है तो दूसरे नंबर क्या हो गया परसेंटेज हो गया यह तीसरे नंबर पर है जैरधाटी क्या हो गया है जो गया इस नियम का दूसरा प्रसंट देखते हैं और आज का आखरी देखते हैं दोस्तों गॉन का दोस्तों डॉलर गॉन का दोस्तों और मेडल का मेडल का दोस्तों चार हैज तीन आठ दरीड है तो गोल्ड को गोल्ड को क्या कहा जाएगा जी हÍ दोस्तों पहले periodic यहां पर भी इय है यहां पर भी इए अर्थात यहां देखिए एका क्या है है और यहां भी दोस्तों इदूसरे नंबर पर ही का क्या है है इसका मतलब दोस्तों यह पता चल गया इसका मतलब यह पता चल गया कि सेम करम में लिखा हुआ है तो अर्थात जी और जी यहां है दोस्तों जी की जहां क्या है पांच तो G का 5 हो गया O का % हो गया YL यहां है दोस्तों और YL की जहां P Slide the Read है D यहां है दोस्तों D तीसरे नमबर पर Hit G जहां प्रतीन हो गया अर्थात Gold का जो Code होगा दोस्तों Gold का Code क्या हो जाएका 5 % get the Read 3 तो यह था आज का Session सब्सक्राइक ने था जो कि सोच लीए बच्पने से लेकर के हमेशा आप को मानती है दोस्तों खुद खाना नहीं खहेगी लेकिन आपको जरूर खिलाएगी रिखा आपको भूख लगीया ताप जरूर बनाएगी चाहे वो जितना ठकी हो जो तो मा के लिए मैं एक सारी सुनाता हूं दोस्तो सुनिएगा कब्र की आगोस में जब ठक कर सो जाती है मा तब जाकर कहीं थोड़ा सुकूप आती है मा मम्ता कहते हैं किसे ये क्या चीज है ये तो उससे पूछो जिसकी लुए मर जाती है मा और आज के क्लास में यही पर छोडता हूं मिलेंगे अगले क्लास में दोस्तों नमस्कार शय हिंद दोस्तों मिलेंगे अगले लेक्लास में